आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है four solution labelled as P, Q, R and S have pH value 193 and 13 respectively. Which of the following statementsabout thegiven solution is incorrect? ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज को ध्यान से। यहाँ देखिए, तो देखिए अब यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे पीएच दिया हुआ है पी क्यू आर एस और यहाँ पे पीएच वैल्यू दिया हुआ है। तो यहाँ पे कुछ चीज आप समझिएगा। देखिए क्या होता है, पीएच का वैल्यू जितना लोअर होगा, ठीक है, उतना ज्यादा एसिडिक होगा। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे लोअर द पीएच, पीएच का वैल्यू जितना लोअर होगा उतना ज्यादा एसिडिक होगा, मोर एसिडिक। ठीक है, उतना ज्यादा आपका क्या होगा, सॉल्यूशन एसिडिक होगा और H plus, H plus ion का कंसंट्रेशन आपका क्या होगा, हाइयर होगा, उतना ही ज्यादा H plus. तो यहाँ क्या लिखेंगे, हाइयर, हाइयर होगा H plus ion का कंसंट्रेशन, H plus ions का कंसंट्रेशन आपका क्या होगा, हाइयर होगा। ठीक है, अब यहाँ समझिएगा, तो देखिए, अब देखिए एसिड के लिए अगर सॉल्यूशन आपका एसिडिक है तो उसके लिए पीएच का वैल्यू क्या होता है आपका, लेस देन सेवन। ठीक है, और सॉल्यूशन आपका basic है तो उसके लिए पीएच का वैल्यू क्या होता है, ग्रेटर देन सेवन। ठीक है, अब यहाँ पे हम बेस का बात कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप समझिएगा, तो देखिए पीएच का, पीएच ऑफ द सॉल्यूशन, देखिए पीएच का वैल्यू जितना ज्यादा आपका हाइयर होगा, ठीक है, हम हम basic, basic मीडियम के लिए बात कर रहे हैं, ठीक है, मतलब पीएच का वैल्यू हम यहाँ पे ग्रेटर देन सेवन के लिए बात कर रहे हैं, तो पीएच का वैल्यू जितना ज़्यादा आपका हाइयर होगा तो ये आपका क्या होगा, उतना ज़्यादा आपका basic होगा, मोर basic, मोर basic, उतना ज़्यादा आपका basic होगा। और ओ और आपका क्या रहेगा, ओ एच माइनस का भी कंसंट्रेशन आपका क्या रहेगा, हाइयर रहेगा। ठीक है, हाइयर रहेगा आपका किसका, O H minus, O H minus ion का भी कंसंट्रेशन क्या रहेगा आपका, हाइयर रहेगा। ठीक है, यहाँ समझिएगा, ओ एच माइनस आयन का कंसंट्रेशन आपका हाइयर रहेगा। अब हम प्रॉब्लम पे आते हैं। ठीक है, प्रॉब्लम में देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है। देखिए पहला स्टेटमेंट में दिया हुआ है solution P has higher concentration of hydrogen ion than solution R. अब देखिए सॉल्यूशन पी का पीएच का वैल्यू क्या है, वन, यहाँ लिख लेते हैं। देखिए सॉल्यूशन पी का पीएच का वैल्यू आपका वन है एंड आर, आर का अगर हम बात करें, देखिए आर यहाँ पे दिया हुआ है, आर का पीएच का वैल्यू कितना है आपका, थ्री है। ठीक है, तो यहाँ पे हम आर का पीएच का वैल्यू आपका थ्री हो गया।
ठीक है, यहाँ समझिएगा इसने क्या, अब हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। इसने क्या लिखा है कि सॉल्यूशन पी में हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन आपका हाइयर होगा सॉल्यूशन आर से, ठीक है। अब देखिए यहाँ समझिएगा, देखिए P and R, P and R में पीएच का वैल्यू कम किसका है, पी का पीएच का वैल्यू कम है, और यहाँ हमने क्या बताया था, पीएच का वैल्यू जितना ज्यादा लोअर होगा उतना ज्यादा आपका हाइयर रहेगा H प्लस आयन का कंसंट्रेशन। तो H प्लस आयन का कंसंट्रेशन इन दोनों में किसमें हाइयर होगा, पी में आपका हाइयर होगा, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट लिखा गया है ये आपका करेक्ट हो गया, हमसे इनकरेक्ट पूछा गया तो ये तो आपका आंसर होगा नहीं। नेक्स्ट देखिए आपका क्या है, solution Q has lower concentration of hydroxyl ion than solution R, sorry solution S, ठीक है। यहाँ समझिएगा इस चीज को ध्यान से, यहाँ देखिए, तो अब हमसे पूछा गया यहाँ पे सॉल्यूशन क्यू, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ पे हम आपका लिख देते हैं क्यू का बात किया गया ना यहाँ पे क्यू, तो क्यू सॉल्यूशन का आपका पीएच का वैल्यू देखते हैं, ठीक है। क्यू आपका कहाँ पे है, क्यू, क्यू का नाइन दिया हुआ है पीएच, ठीक है। पीएच नाइन है, इसका मतलब पीएच ग्रेटर देन सेवन है, और ग्रेटर देन सेवन आपका क्या होता है, कैसा मीडियम होता है, basic मीडियम होता है। मीडियम कैसा होता है ये आपका basic, ठीक है। अब देखिए एक तो आपका क्यू हो गया, दूसरा एस, एस, एस यहाँ देखिए एस का पीएच कितना है आपका थर्टीन यहाँ लिखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पे एस लिख दिए, एस का पीएच आपका कितना है, थर्टीन है, ठीक है। यहाँ समझिएगा। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, क्यू का जो कंसंट्रेशन होगा हाइड्रोक्साइल आयन का, हाइड्रोक्साइल आयन का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन, OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन का बात कर रहा है, इसी को क्या लिखा है इसने, हाइड्रोक्साइल आयन, ठीक है। यहाँ समझिएगा, तो ये हो गया आपका हाइड्रोक्साइल आयन। तो देखिए यहाँ पे आपका दोनों आपका पीएच ग्रेटर देन सेवन है, यानी basic मीडियम basic है, ठीक है। अब हमने क्या बताया था कि पीएच basic मीडियम के लिए आपका क्या होगा कि पीएच का वैल्यू अगर हाइयर रहा, पीएच का वैल्यू जितना ज्यादा हाइयर रहेगा उतना आपका हाइयर OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन रहेगा, ठीक है। तो OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन किसमें हाइयर होगा, एस वाले में, एस वाले में आपका हाइयर रहेगा OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट दिया गया है ये भी आपका करेक्ट हो गया, क्यू का कम कंसंट्रेशन कम रहेगा एस के कंपेयर, एस का हाइयर रहेगा, और हमसे इनकरेक्ट पूछा गया है तो ये तो आपका आंसर होगा नहीं, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखिए थर्ड में, थर्ड, थर्ड ऑप्शन में देखिए आपका क्या लिखा हुआ है, solution P and Q will turn red litmus solution blue, ठीक है। अब यहाँ समझिएगा, देखिए solution P, P and Q, तब यहाँ पे हम बात करते हैं आपका पी का पीएच का वैल्यू, यहाँ समझिए पी का पीएच का वैल्यू कितना है, वन है, ठीक है। और पी एंड क्यू के बारे में बात हुआ है, ठीक है। क्यू देखिए यहाँ पे आपका क्यू, ठीक है। तो क्यू का देखिए पीएच का वैल्यू कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, नाइन, यहाँ पे हम लिख दिए नाइन, ठीक है। अब हमने क्या बताया था, हमने बताया था, यहाँ समझिएगा कि पीएच का वैल्यू लेस देन सेवन किसके लिए होता है, एसिड के लिए होता है। पीएच का वैल्यू ग्रेटर देन सेवन किसके लिए होता है, बेस के लिए होता है, ठीक है। तो पी आपका क्या हो गया, यहाँ से एसिड हो गया, Q आपका क्या हो गया, बेस हो गया, ठीक है। अब देखिए रेड लिटमस का जहाँ पे बात हो रहा है, ठीक है, तो देखिए रेड लिटमस का कलर जो है ये आपका ब्लू में कब चेंज होता है, जब आपका मीडियम क्या हो, basic हो। तो मीडियम इसके लिए क्या होना चाहिए, basic होना चाहिए, ठीक है, basic. तो रेड लिटमस ब्लू किसमें चेंज होगा, सिर्फ Q में, सिर्फ Q वाले में आपका चेंज होगा ब्लू कलर में, ठीक है। P में चेंज नहीं होगा क्योंकि P आपका मीडियम कैसा है, आपका एसिडिक है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट तो आपका गलत हो गया और हमसे इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछा गया था, तो थर्ड ऑप्शन आपका आंसर हो गया। फोर्थ ऑप्शन में देखिए solution P is highly acidic while solution Q is weakly basic, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझिएगा, देखिए P का हम बात, यहाँ पे सारा पीएच हम लिख देते हैं आपका जो दिया हुआ है। देखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ है आपका, यहाँ पे P का पीएच, P का पीएच कितना दिया हुआ है, वन दिया हुआ है। Q का पीएच, यहाँ समझिएगा, देखिए Q का पीएच, Q का पीएच आपका कितना दिया हुआ है यहाँ पे देखिए नाइन, ठीक है। उसी तरह हम किसका लिखेंगे, पीएच R का, R का पीएच का अगर हम बात करें, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है थ्री। S का पीएच का बात कर रहे हैं, S का पीएच आपका क्या होता है थर्टीन, ठीक है। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा, क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, solution P is highly acidic. अब यहाँ समझिएगा, देखिए पीएच आपका लेस देन सेवन में, लेस देन सेवन आपका कैसा मीडियम होता है, एसिडिक होता है, ठीक है। तो ये आपका मीडियम एसिडिक हुआ, ठीक है, और ये मीडियम आपका क्या हुआ, एसिडिक हुआ, ठीक है। वही आपका पीएच अगर आपका सेवन से ज़्यादा हुआ, ग्रेटर देन सेवन, तो मीडियम आपका क्या हो जाता है, basic. तो ये basic हुआ और आपका ये basic हुआ, ठीक है। Q and S आपका basic हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको कंपेयर करना है अब P एंड R में, ठीक है, एसिडिक कौन ज़्यादा एसिडिक होगा। तो हमने क्या बताया था कि पीएच का वैल्यू, देखिए यहाँ पे हमने लिखा था, देखिएगा यहाँ हमने क्या कहा था, पीएच का वैल्यू जितना ज़्यादा कम होता है उतना ज़्यादा एसिडिक होता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए P and P and R, यहाँ समझिएगा P एंड R में सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होगा आपका, P ज़्यादा एसिडिक होगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है हाईली एसिडिक, ये आपका हाईली एसिडिक हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं basic में, देखिए Q और Q एंड S में कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो देखिए हमने क्या यहाँ पे क्या लिखा था, देखिए हमने कहा था कि basic, basic मीडियम के लिए, Basic मीडियम के लिए हमने क्या लिखा था कि पीएच का वैल्यू जितना ज़्यादा आपका हाइयर होगा उतना ज़्यादा basic होगा, ठीक है। तो देखिए अब कंपेयर आपको किसमें करना है, कंपेयर आपको करना है Q एंड S में। तो पीएच का वैल्यू ज़्यादा किसका है, S का है, ठीक है, S का पीएच का वैल्यू ज़्यादा है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Q is weakly basic, ठीक है। तो S का पीएच का वैल्यू आपका क्या है, ज़्यादा है, तो S आपका, तो यहाँ देखिए S आपका क्या हो जाएगा, हाईली basic, हाईली basic हो जाएगा, ठीक है। तो फिर आपका Q क्या हो जाएगा, वीकली basic, वीकली basic, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट यहाँ लिखा हुआ है P is highly acidic, देखिए P आपका हाईली एसिडिक आ गया, Q आपका आ गया वीकली basic, देखिए Q आपका वीकली basic आ गया। तो ये स्टेटमेंट आपका क्या है, करेक्ट है। तो हमसे इनकरेक्ट पूछा गया था, तो ये तो आपका आंसर होगा नहीं, ठीक है। तो देखिए आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया, तो ऑप्शन थर्ड आपका करेक्ट हो गया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।